नमस्कार दृष्टी PCS चैनल पर आपका स्वागत है आज हम लोग मध्ध प्रदेश लोग सेवा आयोग से संबंधित जो भी हालिया घटना करम हुए हैं और उनसे जुरे हुए जो भी सवाल बन सकते हैं और उनसे जुरे हुए जो वैक्षा हो सकती हैं उसके साथ उपस्तित हुए हैं तो आईए बीना किसी देरी के आज के सेशन की शुरुवात करते हैं और देखते हैं मध्ध प्रदेश लोग सेवा आयोग की कॉंटेक्ष्ट में हाल की समय में जो घटना करम हैं में पहला सवाल कौन सा है पहला है विक्रोमोथ सोथ 2021 का आयोजन कहां किया जा रहा कि यह जो आयोजन है यह आयोजन भुपाल में हो रहा है भुपाल में कहां मध्य प्रदेश जन जातिये संग्रहाले जन जातिये संग्रहाले में इस म्यूजियम में इस आयोजन को किया जाने किया जा रहा है और यहाँ पर नाम ध्यान रखेगा विक्रोमोथ सो में जो विक्रम है वो उज्जैन के एक राजा विक्रमादित्य के पॉइंट ओव विव से इसे विक्रमोथ सो नाम दिया गया है उज्जैन को जो विक्रमादित्य राजा है इनका कोई ऐसा एहतिहासिक साक्ष्य एकदम नहीं है लेकिन उनके संदर्व में जो एक कथाए हैं उनके कारण उन्हें बहुत ही महत्तपून स्थान दिया जाता है और उनके बारे में एक बहुत ही महत्तपून तथे ये भी है कि जो विक्रम संवत हैं 57 अंटावन इसपूर्व जो एक संवत का शुम आरंभ किया गया था वह उन्हें के नाम पर किया गया था विक्रम समत 57 अंटावन इसापूर्व से ही माना जाता है और आपको शायद पत हो कि शक्त समवत वह 78 इसवी से उसकी शुरुवात होती है जब भारत में कुशान सासर कनिस्क का शासनकाल था तो कनिस्क ने शक्त समवत की शुरुवात की थी है ना तो विक्रमुट्सव के कॉंटेक्स में यह से बाते हैं आपको ध्यान में रखनी चाहिए भरते हैं अगले सवाल की तरफ अगला सवाल है राज्य में आनंद उत्सव का आयोजन कब से कब तक कब तक किया जाएगा ऑप्शन से एक से साथ जनवरी साथ से चौदह जनवरी दो हजार बाइस चौदह से समभावनाय तलाश ही जाए जबकि व्यक्ति एक शांती पूर्ण जीवन वेतित कर सके शुक का जीवन और आनंद वाला जीवन वेतित कर सके उसके लिए क्या कुछ किया जाना चाहिए इस पर ध्यान दिया गया है और इस चीज को ध्यान में रखते हुए मत्य प्रदेश सर है ना तो इन चीजों को ध्यान में रखने के आविशक्ता है और मध्य प्रदेश सरकार का ये कहना है कि हम joy of giveness किसी को सहयोग देने का जो सुख होता है जो आनन्द होता है उसको हम यहाँ पर तरजीह देंगे तो इन चीजों का यहाँ पर आपको ख्यार रखना होगा option c इसक Company का सही जवाब है option a भुपाल में इसका आयो जनर किया जाएगा भारत भवन में भारत भवन एक भार भुपाल में वहां पर इसका यहाँ जनर किया झाए और भारत हद भुवन जो है इसका झाहेगा अगला सवाल देखते हैं निर्जरनी महुचा का ऐयोजन आप त्व हिए ऐसी आप से जविधी का सही जवाब है और अपराई यह जिए में इसका आयोजन किया जा रहा है कहाँ पर अली राजपूर में अगरा सवाल देखते हैं सतनाम पंथ का संस्थापक किसे माना जाता है ऑप्शन से घासी दास महावीर रविदास या फिर सूर दास इस प्रशन का सही जवाब है ऑप्शन ए गुरु घासी दास को सतनाम पंथ का संस्थापक माना जाता है जो घासी दास जी थे इनके बारे में कहा जाता है कि यह पशु प्रता के विरुद्ध थे और समाज में जो भी अन्य कूप रथाएं थी उसके अगेंस्ट में उसके विरोध में इन्होंने कदम उठाये थे इस लिहाज से इनकी चर्जा अक्सरा होती है option A इसका सही उत्तर है पंथ का नाम ध्यान रखेगा सतनाम पंथ के कॉंटेक्ष्ट में यहाँ पर बात की जा रही है अगला सवाल देखते हैं इंडिया टुडे स्टेट ऑफ दे स्टेट्स कॉंट्रेव 2021 में मोस्ट इंप्रोव्ट बिग स्टेट्स इन एग्रिकल्चर का पुरस्कार किस राज्य को मिला है option C राजस्थान, तमिलनाडू, मत्रदेश या फिर अरुनाचल प्रदेश इस प्रशन का सही जवाब है, option C मत्रदेश को जो है, सबसे अच्छा पुरस्कार, स्रफशेश पुरस्कार इसमें दिया गया है किसके द्वारा यह पुरस्कार दिया गया है, तो इंडिया टुडे के माध्यम से जो रिपोर्ट आई है उसकी हिसाब से मत्रदेश को यह पुरस्कार दिया गया है और सबसे बड़ी बात यह है, कि यह पुरस्कार मत्रदेश को चौथी बार मिला है तो यहाँ पर आपको यह चीज़े ध्यार में रखने चाहिए मत्रदेश जो है, चित्रफा के दिश्ट को इसे पूरे भारत में सबसे अधिक जो है, वन चित्र घेरता है यहाँ पर आपको यह नोट करने लाइक बिंदू है, उसको ध्यार में रखिएगा बरते हैं अगले सवाल की तरफ अगला सवाल है, इंडियान यंग इन्वेस्टर्स चैलेंज का आयोजन किसके द्वारा किया गया है ओप्शन है, विक्रम इन्वर्सिटी, सैम ग्लोबल इन्वर्सिटी, माखन लाल चतुरवेदी इन्वर्सिटी या फिर रानी दुर्गावती विश्विद्याल है इस प्रेशन का सही जवाब है, ऑप्शन B, सैम ग्लोबल इन्वर्सिटी या जो चैलेंज है, इंडियान यंग इन्वेस्टर्स चैलेंज इसका शुभारंब मध्य प्रदेश के राज जेपाल मंगु भाई पतेल जी ने किया है और इसका जो शुभारंब है किसके द्वारा किया गया है, सैम ग्लोबल इन्वर्सिटी के द्वारा किया गया है ऑप्शन B, इसका सही उत्तर है अगला सवाल देखते हैं, भारती शास्त्रिय संगीत का सबसे प्रतिश्टित महोसो तांसिन समारो कहा आयोजित होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है और तांसिन के बारे में आप शायद जानते होंगे कि इनका बच्पन का नाम क्या था, राम तनु पांडे स्वामी हरिदास जी के अंदर कत रहते हुए इन्होंने संगीत की शिक्षा ग्रहन की थी ऐसा माना जाता है, और मैं आपको यह भी बता दू कि मुगर समराठ अकवर के दरबार में भी यह नौरतनों में से एक थे अकवर नहीं इन्हें मिया तांसेन, यानि मिया की उपाधी दी थी राम तनु पांडे से ये बाद में तांसेन हुए थे और अकवर ने इन्हें कौन सुपाधी दी थी मिया की उपाधी दी थी, मिया तांसेन इन्हें कहा जाता है और मुहम्मद गौस जो एक सुफी संद थे उनकी प्रभाव में ये थे और वरतमान में जो इनकी समाधी है मुहम्मद गौस की समाधी के बगल में ही इनकी समाधी भी ग्वालियर में ही है तो ग्वालियर में ही तांसिन समारोह का आयोजन किया जाना है Option C इसका सही जवाब है अगला सवाल देखते हैं मंध्य प्रदेश अरबन डेवलप्मेंट कंपनी द्वारा किसके सहयोग से जल प्रदाय परियोजनाओं पर काम किया जा रहा है Option C इसका सही जवाब है Option B इसका सही जवाब है Option B इसका सही जवाब है और किसके द्वारा ADB का मुख्याले कहां पर है ये फिलिपिन्स के मनिला में है है ना अगला सवाल देखते है हाल ही में हेलिकॉप्टर जोयराट की शुरुवात कहां की गई है Options है रायसेन, वीदिशा, शिवपूरी और हनुवन्तिया हनुवन्तिया खंडवा के पास एक जगह है और हेलिकॉप्टर जोयराट का जो मकसद है ये है कि परियाटक हेलिकॉप्टर की माध्यम से परियाटन का अनन्द ने और इस स्थान पर हनुवन्तिया में जो है इसकी शुरुवात की गई है और इस हिसाब से Option D इसका सही उत्तर है अगला सवाल देखते हैं मुहम्मद उसुफ खत्री का संब्द निमनलिकित में से किस्से है बाग प्रेंट मधुबनी प्रेंटिंग वर्ली प्रेंटिंग या फिर कलमकारी प्रेंटिंग इस प्रेशन का सही जवाब है Option A बाग या फिर इसे बाग प्रेंट भी कहा जाता है यह मुहम्मद उसुफ खत्री जो है यह इसी से संब्दित हैं बाग प्रेंट से संब्दित है धार जिले में मत्य प्रेश के धार जिले में यह प्रेंट बहुत ही मशुहूर है और उसी से इनका संबंध है मुहमत इसुफ खत्री जी का संबंध है बाग पिंट के बारे में यही मोटे तोर पर मैं आपको बताओं तो लकड़ी के ठपे का इस्तिमाल किया जाता है कपरों पर मुहर लगाने के लिए एक छपाई करने के लिए तो इस हिसाब से इसका प्रजलम बहुत है देश-विदेश में इसकी ख्याती है बाग-पिंट की ख्याती है कभी यदि सवाल बने तो आप इसे ध्यान में रख सकते हैं option A इसका सही जवाब है तो आज यहीं तक हम सीमित रखते हैं नेक्स्ट सेशन में मत्रप्रेश्ट लोक सवा आयोक से संबंधित जो अन्य महत्वपून घटना करम रहेंगे उनसे संबंधित जानकारियों के साथ उपस्तित होंगे तब तक पढ़ते रहें स्वस्त रहें और अच्छे से पास किजिए नमस्कार